नमस्ते दोस्तों, मैं आशा हूँ और मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे Asha's mindful living YouTube channel पर। मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे चैनल के वीडियो को देखा। आपका समर्थन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अपना सहयोग ऐसे ही बनाए रखिएगा। अब बढ़ते हैं आज के विषय की ओर। हेलो दोस्तों, आप सभी का Asha's Mindful Living चैनल पर स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्ते दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट और आज हम बात करने जा रहे हैं सफ़ेद कद्दू विशेषताएं और स्वास्थ्य लाभ के बारे में। सफ़ेद कद्दू, जिसे वैज्ञानिक रूप से बेनिनकासा हिस्पिडा कहा जाता है, इसे कई स्थानीय नामों से जाना जाता है, जैसे हिंदी में पेठा, तेलुगु में बूडिडा गुम्मदी, तमिल में नीर पोशनिक्काई और मलयालम में कुंबलम। इस हरी सब्जी को प्राचीन काल से ही अपने महत्वपूर्ण औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है और आयुर्वेदिक ग्रंथों में इसका व्यापक रूप से उल्लेख किया गया है। आज इसके अत्यधिक स्वास्थ्य लाभों के लिए इसे प्रचारित किया जाता है और भारत भर में लोकप्रिय स्थानीय व्यंजनों के साथ पेट, यकृत और त्वचा की बीमारियों को कम करने के लिए इसे व्यापक रूप से शामिल किया जाता है। ऐश लौकी प्राकृतिक रूप से भारत, श्रीलंका, चीन, नेपाल और इंडोनेशिया जैसे दक्षिण-पूर्व एशियाई देशों के जंगलों में और साथ ही ऑस्ट्रेलिया के गर्म दक्षिणी क्षेत्रों में उगती है। सफ़ेद कद्दू के स्वास्थ्य लाभ। यह वजन घटाने में मदद करता है। बहुत कम कोलेस्ट्रॉल सामग्री होने के कारण दिल के स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए नियमित रूप से आहार में सफ़ेद कद्दू का सुरक्षित रूप से सेवन किया जा सकता है। किडनी को डिटॉक्सिफाई करता है। सफ़ेद कद्दू शरीर में उत्सर्जन प्रणाली के माध्यम से शरीर के अपशिष्टों के सामान्य उन्मूलन को उत्तेजित करती है। यह गुर्दे के भीतर तरल पदार्थ के स्राव को बढ़ावा देता है। सफ़ेद कद्दू में फाइबर की प्रचुर मात्रा होती है, जो भारी भोजन खाने पर कब्ज, सूजन और पेट में ऐंठन को रोकने में मदद करती है। श्वसन प्रक्रियाओं को मजबूत करता है। सफ़ेद कद्दू में एक आंतरिक कफ निस्सारक कुछ गुण होता है, जिसका अर्थ है कि यह आसानी से किसी भी अतिरिक्त कफ या बलगम स्राव को ढीला कर सकता है और उन्हें श्वसन पथ से निकाल सकता है। इससे फेफड़ों की कार्य क्षमता में अत्यधिक लाभ होता है और यह किसी भी एलर्जी और सांस लेने में कठिनाई से भी बचाता है। सफ़ेद कद्दू प्राकृतिक रूप से अल्सर का इलाज करती है। सफ़ेद कद्दू शीतलता प्रदान करती है। ऐश लौकी रूसी का इलाज करती है। लौकी का ठंडा गुण सिर की जलन को शांत करने में मदद कर सकता है। यह डैंड्रफ पैदा करने वाले फंगस को खत्म करता है। आप इसे नियमित रूप से जेल के रूप में स्कैल्प पर लगा सकते हैं। यह सूखे बालों को मॉइस्चराइज करने में भी मदद करता है। सफ़ेद कद्दू में मॉइस्चराइजिंग गुण होते हैं। इसमें हाइड्रेटिंग और मॉइस्चराइजिंग गुण होते हैं। सर्वोत्तम परिणामों के लिए इसे नियमित रूप से त्वचा पर लगाएँ। यह चिड़चिड़ी और धूप से जली हुई त्वचा को शांत कर सकता है। सफ़ेद कद्दू की व्यंजन विधि। सफ़ेद कद्दू का रायता। सामग्री: कद्दूकस किया हुआ लौकी एक कप, फेंटा हुआ दही आधा कप, नमक स्वाद अनुसार, हरा धनिया कटा हुआ एक बड़ा चम्मच। तरीका: लौकी का छिलका उतार लें, अंदर से सारे बीज निकाल कर कद्दूकस कर लीजिए। दही को एक मिक्सिंग बाउल में फेंट लें। कद्दूकस की हुई कच्ची लौकी और नमक डालें, अच्छी तरह से मिलाएँ। एक पैन में तेल गरम करें, राई डालें, उन्हें फूटने दो। फिर हरी मिर्च, करी पत्ता, हींग डालें और कुछ सेकंड तक भूनें। तड़के को लौकी और दही के मिश्रण के ऊपर डालें। चावल या रोटी के साथ परोसें। सफ़ेद कद्दू डिटॉक्स ड्रिंक। सामग्री: लौकी क्यूब्स में कटी हुई आधा कप, धनिया पत्ती एक मुट्ठी, अदरक एक इंच का टुकड़ा, नींबू का रस एक बड़ा चम्मच, जीरा पाउडर एक चौथाई छोटा चम्मच, काला नमक एक चौथाई छोटी चम्मच, पानी एक कप। तरीका: सभी सामग्रियों को मिला लें और तुरंत परोसें।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस पर कमेंट्स, लाइक, शेयर कीजिए चैनल के सपोर्ट के लिए और दिए गए बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपको नई अपडेट और नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।